Good morning everyone. So as you know, in our revision we have completed up to question number 23. 23 question एक बार मैं रिकॉल कर दे रही हूँ। Why do we see a rainbow in the sky only after rainfall? Rainfall के जस्ट बाद में ही हमें रेनबो क्यों दिखाई देता है? उसका जो रीज़न है वो आपने जो है necessary conditions of rainbow formation में भी पढ़ा है कि रेनबो फॉर्मेशन क्यों होता है। रेनबो फॉर्मेशन की नेसेसरी कंडीशंस टू हैं, the presence of sunlight and rain drops, means the presence of moisture in the atmosphere. Okay, तो इसीलिए रेनबो दिखाई देता है क्योंकि जस्ट आफ्टर रेनफॉल जब सनलाइट अपीयर होती है तो जो रेन ड्रॉप से क्रॉस होती है। So I hope the question is clear and understood to you. उसके बाद question number 24. Uh, in this chapter very few questions are left now because of reduced syllabus, क्योंकि जब सिलेबस ज़्यादा था तो बहुत सारे क्वेश्चंस थे और इसलिए जो अब हम ये रीज़न कर रहे हैं that is the last practice set. इसमें जितने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस थे, जितने पॉसिबल क्वेश्चंस थे, all those questions I have given, वो सारे आपको मैंने बता दिए हैं या जो रह गए हैं वो हो जाएंगे और उसके बाद इस चैप्टर का रिवीजन फिनिश हो जाएगा। और आपको पता है कि उससे पहले जो है वो हम सारे ही चैप्टर्स को रिवाइज कर चुके हैं। Videos are also available of all those chapters. अब आपको प्रैक्टिस कैसे करनी होगी उसके लिए एक पैटर्न ये है कि now from the next one I will give you question papers. Okay, the complete question paper of science you have to solve. तो एक क्वेश्चन पेपर को हम डिस्कस करेंगे, उसमें जितना फिजिक्स का पार्ट होगा वो हर बार आपको सॉल्व करते जाना है। तो क्वेश्चन पेपर हम सैम्पल पेपर्स भी ले सकते हैं और प्रीवियस ईयर पेपर्स जो भी अवेलेबल होंगे I will give you, तो उससे हमें रिवीजन करना है। That will be the better method, क्योंकि उसमें सारे चैप्टर्स के मिक्स्ड क्वेश्चन होंगे और ये आप चैप्टर वाइज या टॉपिक वाइज जो रिवीजन है वो फिनिश कर चुके हैं। Okay, so take care of this. तो अब जितने भी क्वेश्चंस बचे हैं those are the last questions of chapter human eye. तो 24 नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें दे रखा है describe atmospheric refraction, explain with the help of diagram why the sun is visible to us 2 minutes before the actual sunrise and 2 minutes even after the sunset. This is also from the board questions 2015 और 17 में आ चुका है ये। तो सबसे पहले क्योंकि ये क्वेश्चंस जो हैं 2 या 3 मार्क्स के हैं, तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन क्या होता है और दूसरा पार्ट है कि आपको ये कंडीशन एक्सप्लेन करनी है। तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन जितने भी ये फिनोमिना हैं, जैसे आपका है twinkling of stars, stars twinkle करते हुए दिखाई देते हैं, चमकते हुए दिखाई देते हैं, और ये जो है आपका सनसेट और सनराइज़ जो है वो एक्चुअली सन जब निकला नहीं होता है, सनराइज़ नहीं हुआ होता है, तो उससे दो मिनट पहले ही विजिबल हो जाता है। ऐसे ही सनसेट के केस में भी होता है। और भी बहुत सारे फिनोमेना है, सारे एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से होते हैं। एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन का मतलब होता है कि जहाँ सन है, जहाँ से सन रेज आ रही हैं एटमॉस्फेयर के अंदर, तो सन रेज जब चलना स्टार्ट करती हैं तो वहाँ उस जगह पे एटमॉस्फेयर नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर वैक्यूम है। उसके बाद सन रेज एटमॉस्फेयर में आना स्टार्ट करती हैं। मान लीजिए ये अर्थ है, तो अर्थ में, अर्थ के आसपास एयर की जो डेंसिटी है कहाँ से बढ़ना स्टार्ट होती है, कहाँ पर कम एयर होती है, तो जहाँ जिस जगह पे हम लोग हैं, जितनी जो है वो बिल्डिंग्स की हाइट होती है, मैक्सिमम हाइट जहाँ तक जो है वो हम सर्वाइव कर सकते हैं, तो वहाँ तक एयर की जो डेंसिटी है वो हाई है, ज़्यादा एयर प्रेजेंट होती है। धीरे धीरे और ज़्यादा हाइट पे जाते हैं तो एयर की डेंसिटी कम होने लगती है, और फिर बिल्कुल अगर आप सन के क्लोज चले जाते हैं तो वहाँ पर कोई भी एयर नहीं है, कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं है, वैक्यूम है। तो क्या होता है कि जब सनरेज या किसी भी सेलेस्टियल बॉडी से जो रेज आ रही हैं वो जब जहाँ से चलना स्टार्ट करती हैं वहाँ वैक्यूम होता है, मीन्स नो एयर। उसके बाद जब वो थोड़ा आगे बढ़ती हैं तो कम एयर में आती हैं, तो वैक्यूम से एयर में एंटर करती हैं, मीन्स उनके लिए जो मीडियम है वो कैसा हो गया, डेंसर। पहले वो रेयरर मीडियम में थी, बिल्कुल भी एयर नहीं थी, वैक्यूम था। उसके बाद जब वो थोड़ी सी एयर में आती हैं तो थोड़ा डेंसर होता है मीडियम। फिर कम एयर से और ज़्यादा एयर में जब आती हैं, अर्थ के क्लोज आ गई हैं, अर्थ पर आ गई, तो और ज़्यादा डेंसर मीडियम मिलता है। तो ये जो लेयर्स हैं ना डेंसिटी की, जो मीडियम्स हैं जो बीच में आ रहे हैं, उन सभी में ऑप्टिकल डेंसिटी लगातार चेंज हो रही है, rarer, denser, denser, then more denser. तो इस तरह से जब ऐसा कहीं भी केस होता है तो आपको पता है कि रिफ्रैक्शन होगा, क्योंकि जहाँ भी डेंसिटी चेंज होती है वहाँ पर डेंसिटी के चेंज होने की वजह से मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो जो लाइट है उसके आने का अपोज करते हैं, और जितना डेंसर मीडियम होगा उतना ही अपोज ज़्यादा होगा और जो लाइट रेज है उनकी स्पीड कम हो जाएगी। ओके, तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन का जो फिनोमिना होता है वो ये होता है कि because of the presence of the layers of different optical densities in the atmosphere, the rays suffer refraction और the path of the rays change, or you can say the speed of the rays change. This phenomena is known as atmospheric refraction. यही फिनोमेना कहलाता है एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। ओके, उसके बाद आपको क्या करना है, डायग्राम की ही हेल्प से आपको बताना है सन दो मिनट पहले क्यों विजिबल हो जाता है सनराइज से और दो मिनट बाद तक विजिबल क्यों रहता है सनसेट से। ठीक है, तो इसमें अब again one diagram is there और कैसे बनेगा I am explaining. वैसे ये नोटबुक में मैंने कराया है लेकिन फिर भी ये this is the position of earth, ये अर्थ है। ओके, अर्थ पे जहाँ से हम ऑब्जर्व करते हैं, मान लीजिए यहाँ एक ऑब्जर्वर खड़ा है, उसको देखना है सन, ठीक है। ये लाइन जो है, ये लाइन कहलाती है लाइन ऑफ हॉरिजन। हॉरिजन का मतलब एक ऐसी लाइन जो अर्थ के सेंटर से पास हो रही है, बीच से, मिडल से पास हो रही है। अब सनराइज़ की अगर बात करें तो सनराइज़ का मतलब सनराइज़ नहीं हुआ है, तो सन कहाँ पर है? यहाँ पर है। ये सन की पोजीशन है। ऑब्जर्वर यहाँ पर है। ऑब्जर्वर कहाँ तक देख सकता है? यहाँ हॉरिजन तक देख सकता है। सन उससे नीचे जा चुका है, तो सन विजिबल नहीं होना चाहिए ऑब्जर्वर को। लेकिन एक्चुअली होता क्या है, जब सनराइज़, यहाँ पर सन है, सनराइज़ नहीं हुआ है, तो सन से आने वाली रेज, जैसा मैंने आपको भी बताया कि सन से आने वाली रेज जो है वो उनको फेस करना पड़ता है डिफरेंट ऑप्टिकल डेंसिटीज़ को। तो यहाँ पर ऑप्टिकल डेंसिटी कम है, रेयरर मीडियम है, और यहाँ पर ऑप्टिकल डेंसिटी ज़्यादा है। तो सपोज that यही लाइन जो है वो डिवाइड भी कर रही है डेंसिटीज़ को, जो आपने नॉर्मल की लाइन पढ़ी है। तो जब रेज सन से यहाँ पर आती हैं, तो सन से यहाँ पर आने वाली रेज जब यहाँ आती हैं तो जहाँ से उनकी ऑप्टिकल डेंसिटी चेंज हो रही है, मान लीजिए यहाँ कम है यहाँ ज़्यादा है, तो वहीं से रेज जो है वो बेंड होना स्टार्ट हो जाती हैं। ओके, तो रेज किस तरह से बेंड होती हैं, तो मान लीजिए रेज जो है वो ये सीधी जा रही थी और फिर इस डायरेक्शन में बेंड होती हैं। तो जब रेज इस डायरेक्शन में बेंड होती हैं तो ऑब्जर्वर जो होता है वो रेज को कहाँ से कैच करेगा? ये आ रही हैं रेज ऐसे करके बेंड हो रही हैं, तो ऑब्जर्वर कहाँ कैच करेगा रेज को? जहाँ से रेज आ रही हैं स्ट्रेट। ऑब्जर्वर ने यहाँ कैच किया। आइज़ की प्रॉपर्टी है कि अगर रे इस तरह से आ रही है, यहाँ से आप देख रहे हैं, तो आइज़ जो हैं वो रे को बैंड नहीं देख पाती हैं। आइज़ रे को इस तरह से, आइज़ को लगेगा कि अब जो ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पर है, ठीक है, और जबकि एक्चुअल पोजीशन उसकी यहाँ पर है। तो रे जब आई तो वो ऐसे करके बेंड हो गई नॉर्मल से। जब वो ऐसे बेंड होती है तो किस क्या होगा कि रेज को ऑब्जर्वर यहाँ कैच करेगा तो उसको पोजीशन थोड़ी सी ऊपर दिखाई देगी। एक्चुअली यहाँ पर है सन, ऑब्जर्वर को यहाँ पर दिख रहा है। ओके, तो बस यही फिनोमिना आपको डायग्राम बना देना है, एक्सप्लेन कर देना है कि सन कहाँ है। एक्चुअली सन हॉरिजन के नीचे है, लेकिन कहाँ दिखाई दे रहा है? हॉरिजन के ऊपर। तो आप एक्सप्लेन जब करेंगे कि when the sun, when we are taking the case of sunrise, then sun is below the horizon, but when the rays are coming from uh, the place of uh, rarer optical density to the more denser region, then rays are bending towards the normal. Normal की तरफ बेंड होंगी जब रेयरर टू डेंसर आ रही हैं, तो bends towards the normal, and because of this the observer catches the rays in the straight direction and he thought that sun is visible, उसको सन विजिबल लगता है। तो that's why sun is visible before two minutes of actual sunrise and after two minutes of actual sunset. वही केस है, सनसेट हो चुका होता है लेकिन फिर भी सन विजिबल होता है। तो लगभग टू मिनट्स का डिले रहता है, जो टाइम है टाइम ड्यूरेशन में भी टू मिनट्स का डिले रहता है, क्योंकि आपको जब तक सन दिख रहा है तो आप ये मान रहे हैं कि जो है वो डे की प्रेजेंस है, सन दिखता है तब तक डे की प्रेजेंस है। तो ऐसा है कि जो हमारा पूरा जो डे का टाइम होता है ना, जो वेदर के अकॉर्डिंग चेंज होता है, जैसे विंटर्स में जो है वो डे की ड्यूरेशन कम है, समर में ज़्यादा है, तो उसमें फोर मिनट्स का गैप होता है। एक्चुअली वो फोर मिनट्स जो है वो हम बढ़ा देते हैं, क्योंकि हमें दो मिनट पहले से देखना स्टार्ट हो जाता है, दो मिनट बाद तक दिखता रहता है, तो चार मिनट्स का हमेशा गैप रहता है। एक्चुअली ये फोर मिनट्स और जो डे की ड्यूरेशन है वो कम होती है। क्लियर? तो ये आपका जो है वो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर था। Now after this question number twenty five, we can see the sun for few minutes even after it has actually set. Explain why. ये तो एक्सप्लेन हो चुका है। और explain with the help of diagram why the sun is visible to us two minutes before the actual sunrise and two minutes after the sunset. तो सेम क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड है ये। फिर आते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पर। ट्वेंटी सिक्स में है why does the sun appear oval at sunset and sunrise but appear circular at noon. तो ये भी आपने ऑब्जर्व किया होगा कि नून टाइम में अगर आप सन को ऑब्जर्व करें तो सन जो है वो छोटा भी दिखाई देता है, छोटा दिखाई देता है और सर्कुलर दिखाई देता है, जबकि इवनिंग में सन का शेप भी बड़ा हो जाता है, थोड़ा सा फ्लैटेंड दिखाई देता है, थोड़ा सा फ्लैटेंड होगा। तो उसका रीज़न क्या है? तो उसका रीज़न ये है कि सपोज that ये अर्थ है, यहाँ से आप सन को ऑब्जर्व कर रहे हैं, this is earth, ठीक है, यहाँ से सन को ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो डे टाइम में सन यहाँ है और इवनिंग में सन यहाँ, यहाँ या यहाँ जो भी पोजीशन है हॉरिजन की वहाँ होगा। तो डे टाइम में जब रेज आती हैं तो यहाँ से डायरेक्ट सीधी अर्थ पर आ जाएँगी और इवनिंग के टाइम रेज यहाँ से और यहाँ से आती हैं। तो आप देख रहे हैं कि ये this distance is more than this, इस वाले डिस्टेंस के कंपैरिजन में ये वाला डिस्टेंस ज़्यादा है। तो जब भी ऐसा होता है कि रेज को ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है तो उनका एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन ज़्यादा से ज़्यादा होता है। मीन्स क्या होगा कि वो ज़्यादा टाइम तक एटमॉस्फेयर के कॉन्टेक्ट में रहें तो उनका रिफ्रैक्शन भी ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पर उनको बहुत सारी लेयर्स को फेस करना पड़ता है, अलग-अलग ऑप्टिकल डेंसिटी की डिफरेंट लेयर्स को फेस करना पड़ रहा है, यहाँ उतना फेस नहीं करना पड़ रहा है, तो यहाँ पर उनका एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन कम हो रहा है। तो हमेशा किसी भी बॉडी का शेप चेंज तब होगा या फिर वो ट्विंकलिंग करती हुई तब दिखाई देगी जब उसका कई बार रिफ्रैक्शन हो रहा है, क्योंकि हमारी आईज जो हैं उनके थ्रू उसकी बहुत अलग-अलग इमेजेस बन रही हैं।
तो उसका रीज़न ये होता है, ठीक है। तो आप लिख देंगे कि because of multiple atmospheric refraction we get the different images of sun and because of this it is like this. Okay, तो आज का रिवीजन यहीं तक है। Thank you.